हेलो एवरीवन, इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे, इस वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे constant arguments in a function. C plus plus में जब आप एक फंक्शन को डिक्लेयर करते हो तो आप उसके जो आर्ग्यूमेंट है आप उसको एक कांस्टेंट आर्ग्यूमेंट की तरह भी ट्रीट कर सकते हो। आप उसको बता सकते हो कंपाइलर को कि ये जो आर्ग्यूमेंट है ये कांस्टेंट आर्ग्यूमेंट है। अब कांस्टेंट आर्ग्यूमेंट अगर आपने डिक्लेयर कर दिया तो उसका मतलब क्या होता है? एक कांस्टेंट आर्ग्यूमेंट एक कंपाइलर को बताता है कि इस जो फंक्शन है वो उस आर्ग्यूमेंट की वैल्यू को चेंज नहीं कर सकता है। तो अगर अब देखो मैं ऐसे लिख देता हूँ, यहाँ पे कोई फंक्शन मैंने बनाया सपोज इंट एफ वन, ये एक फंक्शन है इंट एफ वन, और इसके अंदर मैं ऐसे लिख देता हूँ कांस्टेंट इंट एक्स। तो इससे क्या हुआ कि जो आर्ग्यूमेंट है, पैरामीटर है एक्स, ये कांस्टेंट बन गया। अब अगर मैं इस फंक्शन की जब डेफिनेशन लिखूंगा, सपोज मैंने लिखा int f one constant int x, और जब मैं इसकी बॉडी के अंदर अगर मैं ये लिखता हूँ x is equals to x plus ten, तो ये एरर है, क्योंकि इस वक्त क्या हो रहा है, इस वक्त ये फंक्शन x की वैल्यू को मॉडिफाई करने की कोशिश कर रहा है विच इज़ नॉट अलाउड, क्योंकि जो x है, जो आर्ग्यूमेंट है, ये कांस्टेंट टाइप का आर्ग्यूमेंट है। तो ये जो चीज़ है ये इस वक्त आपको एरर देगी। अब C plus plus में आप एक नॉर्मल पैरामीटर को, जैसे मैंने यहाँ पे इंटीजर टाइप के पैरामीटर को कांस्टेंट किया है, आप एक पॉइंटर टाइप के पैरामीटर भी को भी कांस्टेंट कर सकते हो। सपोज आप ऐसे लिखते हो अगर इंट एफ वन कांस्टेंट, तो आप इसको भी कांस्टेंट बना सकते हो। तो ये कांस्टेंट पैरामीटर्स होते हैं, कांस्टेंट आर्ग्यूमेंट्स होते हैं फंक्शन के अंदर, जिनकी वैल्यू को हम चेंज नहीं कर सकते। तो अब इसका हम एक प्रोग्राम देखेंगे कैसे इसको लिखते हैं, कैसे इसको हम C plus plus के अंदर कोड कर सकते हैं कांस्टेंट पैरामीटर्स को। तो उसके लिए मैं प्रोग्राम लिख रहा हूँ जिसमें हम किसी नंबर का स्क्वायर फाइंड आउट करेंगे। तो दो वेरिएबल्स मैंने लिए हैं, इंट ए और इंट रिजल्ट, और एक मैं फंक्शन बना रहा हूँ square, square of a, square of number. ये मैंने फंक्शन बनाया और इसका जो पैरामीटर मैं दे रहा हूँ वो कांस्टेंट टाइप का ले रहा हूँ मैं। तो मैंने लिखा कॉन्स्ट इंट एक्स। तो अब एक मैंने फंक्शन बनाया है स्क्वायर ऑफ नंबर, और जो उसका आर्ग्यूमेंट था उसको मैंने कांस्टेंट डिक्लेयर कर दिया है। अब इसके बाद हम यूज़र से एक नंबर इनपुट ले लेते हैं। सपोज ए के अंदर मैंने यूज़र से इनपुट ले लिया नंबर, और रिजल्ट पैरामीटर में हम ये फंक्शन को कॉल करेंगे और उसके अंदर हम ए पास कर देंगे parameter. Then you can print the result. उसके बाद हम रिजल्ट को प्रिंट करा सकते हैं, द स्क्वायर इज। तो अब हमारा मेन फंक्शन तो कंप्लीट है। अब उसके बाद हमें क्या लिखना है, जो हमने फंक्शन बनाया था स्क्वायर ऑफ नंबर, उसकी डेफिनेशन।
अब देखो यहाँ पे क्या होगा, अगर मैं सिंपल लिखता हूँ रिटर्न एक्स इंटू एक्स, उस केस में क्या होगा, और अगर मैं लिखता हूँ x is equals to x into x, उस केस में क्या होगा। देखो अभी मैंने क्या लिखा है, x is equals to x into x, कि एक्स के अंदर मैं एक्स की वैल्यू को चेंज कर रहा हूँ, और अगर यहाँ से मैं रिटर्न कराता हूँ एक्स, तो क्या आउटपुट आएगा, क्या एरर आएगा, वो हम देखते हैं अभी। बट यहाँ पे आप देखो कि मैंने जो पैरामीटर था एक्स, उसको कांस्टेंट डिक्लेयर किया और मैं यहाँ पे एक्स की वैल्यू को चेंज करने की कोशिश कर रहा हूँ, जो कि अलाउड नहीं होनी चाहिए। तो इसको एक बार हम रन करके देखते हैं क्या आता है। देखो उसने यहाँ पे आपको एरर दिया है। एरर क्या दे रहा है, the, the assignment of read only parameter x, यानी एक्स जो है क्योंकि कांस्टेंट है तो वो सिर्फ रीड ओनली पैरामीटर है, आप उसकी वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते। बट अगर हमने यहाँ पे ऐसे लिखा होता है एक्स इंटू एक्स, अब हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ एक्स इंटू एक्स की वैल्यू को रिटर्न करा रहे हैं। एक्स इंटू एक्स की वैल्यू को हम चेंज, मतलब एक्स की वैल्यू को अब हम चेंज नहीं कर रहे, सिर्फ एक वैल्यू को रिटर्न करा रहे हैं। तो इस वक्त अब आपका प्रोग्राम सही रन करेगा। सपोज मैंने एंटर किया 5, तो आपको रिजल्ट मिलता है 25। तो इतना ही क्लियर है कि हम एक कांस्टेंट पैरामीटर की वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते, चाहे वो फंक्शन के आर्गूमेंट के अंदर ही क्यों ना हो। बट अगर ये हमारा कांस्टेंट ना होता, सपोज ये ऐसे होता, तो क्या इस वक्त हम इसको ऐसे लिख सकते हैं? अब देखो कांस्टेंट नहीं है, सिंपल है, और एक्स की वैल्यू को मैं चेंज करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो देख सकते हैं आपकी बिल्कुल सही चल रहा है, क्योंकि अब ये कांस्टेंट पैरामीटर नहीं बनाया हमने। सो कांस्टेंट अगर आपने पैरामीटर बनाया है तो आप उसकी वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते। So this is about, uh, this is all about the concept of constant argument in a function of C plus plus programming. Thank you for watching the video. Please subscribe to my YouTube channel for more such tutorials. Thank you.